दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर जाखड़ आज आप लोगों के लिए लेके आया हूँ खगोल की कुछ रोचक बातें। आज आप लोगों से बात कर रहे हैं हम, जो मून है वो अर्थ से बहुत दूर दिखाई दे रहा है, यानी कि ऐसी सिचुएशन जब बनती है, it means the moon is very far away from the earth. It means इस पोजीशन को कहा जाता है apogee. A for away, it means it is the maximum distance between earth and moon. तो आज की जो सिचुएशन है बड़ा दूर दिखाई दे रहा है। It is comparatively 12% smaller, 12% छोटा है आकार में, रोशनी कम है, आप देख रहे हैं बहुत मध्यम है और बहुत छोटा दिखाई दे रहा है। आपसे बात करूं, एक जानकारी आप लोगों को दूं कि आज सिक्स्थ ऑफ मार्च है 2023। आज की जो डिस्टेंस है, आज का डिस्टेंस जो है वो मून कैलकुलेटर से हमने कैलकुलेट किया है, उसके according four lakh five thousand eight hundred eighty nine ये आज का डिस्टेंस है। और जस्ट एक महीना दो दिन पहले की बात करूं, यानी कि फोर्थ ऑफ फेब, यानी कि नोट कर लें फोर्थ ऑफ फेब 2023 को, यानी कि जस्ट एक महीने पहले वो 2023 का Apogee कंडीशंस थी, यानी कि सबसे फारदेस्ट डिस्टेंस कैलकुलेट हुआ था फोर्थ ऑफ फेब 2023 को। वो डिस्टेंस जो आप बुक्स में पढ़ते हैं एक्यूरेटली वही है, फोर लाख सिक्स थाउजेंड का डिस्टेंस पढ़ते हैं राउंड ऑफ करके, बट वो एक्चुअली डिस्टेंस कितना कैलकुलेट किया है वो है four lakh six thousand four hundred seventy five का, six four seven five, four zero six four seven five kilometre का डिस्टेंस है। It means very far away from the earth, बहुत दूर दिखाई दे रहा है। थोड़ा जूम करेंगे, ये देखिए। और आज की एक ख़ास बात है कि आज कई बार डिस्कस करता हूँ हेलो पोजीशन, यानी कि प्रभामंडल जो बनता है सायरो स्टेटस क्लाउड्स हैं इस समय, और बिल्कुल मेरा प्रिडिक्शन है कि it certainly rain, बारिश होगी, कल होगी बारिश। जब भी इस तरीके का हेलो बनता है और ये सायरो स्टेटस क्लाउड्स को इंडिकेट करता है। इस समय आकाश में अगर आप देखेंगे तो ऐसे ही बादल छाए हुए हैं और कल या परसों सर्टेनली रेनफॉल होगा, ये इसका इंडिकेशन होता है। तो आज के वीडियो में मैंने आप लोगों से डिस्कस किया Apogee के बारे में। Apogee क्या होता है? A for away, it means the maximum distance between earth and moon. पृथ्वी और सूर्य के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस है। आज से एक महीना पहले सबसे ज़्यादा डिस्टेंस था four lakh six thousand four hundred seventy five. आज का distance four lakh five thousand eight hundred eighty nine kilometre है। और अब ये धीरे धीरे थर्टी फर्स्ट मार्च को और ज़्यादा कम होता चला जाएगा। अब ये पोजीशन जो है वापस से यानी कि धीरे धीरे ये नज़दीक आने लग जाएगा एज़ कंपेयर टू। आपने आज देख के भी ये आभासित हो रहा है, मुझे भी ऐसा लगा, इसीलिए बाहर निकला और पहले थोड़ा पढ़ा इसके बारे में क्या जानकारी है, और एक्चुअली में मेरा प्रेडिक्शन सही निकला कि कुछ ना कुछ है। ये कंडीशन Apogee की बन रही है, काफ़ी छोटा दिखाई दे रहा है। और आज होलिका दहन भी अभी हुआ है। आप लोगों को जानकारी होगी कि होलिका दहन वाले दिन जो है आपने देखा है फुल मून होता है और बड़ा बड़ा चांद हमें देखने को मिलता है, पर आज ऐसा नहीं है। तो इसलिए लगा और थोड़ा डिटेल देखा तो वाकई में जो मैं सोच रहा था कि Apogee की कंडीशन है, एक महीने पहले बनी थी और अब वो डिस्टेंस थोड़ा सा 700-800 मीटर का यानी कि कम हो गया है। जो पहले four lakh six thousand four hundred seventy five था, वो घटकर अब कितना हो गया, four lakh five thousand eight hundred eighty nine हो गया। बाकी तो इस समय क्लाउड्स हैं, कुछ स्टार्स टिमटिमाते थोड़े बहुत मुझे दिखाई दे रहे हैं। इस तरफ है ओरियन नज़र आ रहा है, बाकी और कुछ भी नहीं है। ओरियन के दो बड़े हैं, ओरियन नेबुला के दो बड़े स्टार्स नज़र आ रहे हैं। बाकी तो आकाश में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि क्लाउड्स हैं, यहाँ पर स्टेटस क्लाउड्स हैं, सब जगह छाए हुए हैं। तो वापस आप लोगों से मुलाकात करेंगे। सभी को मेरी तरफ से होली की शुभकामनाएं। धूम धमाके से रंग बिरंगी होली खेलिए, परिवार के साथ खुशी मनाइए। जय हिंद, नमस्कार। फिर अगले वीडियो में मिलेंगे।